केरल की वाइनाड लोकसभा सीट पर हो रहे उक्चुनाव में कॉंग्रेस ने प्रियंका गांधी को उम्मीदवार बनाया है वह अब बुधवार को नावांकन करेंगी इस दोरान वाइनाड में एक बड़ी रैली होगी जिसमें प्रियंका गांधी के साथ उनके भाई और वाइनाड से पूर्वसांसद राहूल गांधी कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष मलिक करजुन खड़गे के मंत्रियों के साथ साथ प्रमुक राष्ट्री और राजस्तरी नेताओं के भी अपना समर्थन दिखाने के लिए वो वहां मौझूद रहने की उनकी संभावना है पिछले सब्ता चुनाव आयोग द्वारा वायनाड लोग सभा सीट पर उपचुनाव की घोशना के साथ ही प्रियंका गांधी की चुनावी राजनीती में एंट्री हो गई थी प्रियंका गांधी पहली बार चुनावी राजनीति में हिस्सा ले रही है, वाइनाड सीट राहुल गांधी ने छोड़ दी है, वाइनाड लोग सबाशेत्र में पोस्टर लगाए गए हैं जिन में प्रियंका गांधी का स्वागत किया गया है कॉंग्रेस ने जून में ही घुशना की थी कि राहुल गांधी उत्तर प्रदेश में रायबरेली संसदी के शेत्र को बरकरार रखेंगे और केरल में वायनाड सीट खाली कर देंगे जहां से उनकी बहन प्रेंका गांधी अपना चुनावी पदारपन करेंगी अगर प्रेंका गांधी चुनाव जीतती हैं तो ये पहली बार होगा जब वह संसद के तौर पर संसद में प्रवेश करेंगी ये भी पहली बार होगा कि गांधी परिवार के तीन सदस सोनिया गांधी राहुल गांधी और प्रेंका गांधी एक साथ संसद में होंगे वहीं बीजेपी ने वाइनाड लोकसभाव चुनाव के लिए कॉंग्रेस की प्रेंका गांधी वाडरा के खिलाफ नाव्या हरिदास को मैदान में उतारा है ये सीट राहुल गांधी के इस साल के संसदी चुनाव में दो सीटों पर जीत के बाद उत्तरप्रदेश की राय बरेली सीट बरकरार रखने के फैसले के बाद खाली हुई थी राहुल गांधी लोकसभा में विपक्ष के नेता हैं। राहुल के सीट खाली करने के बाद कॉंग्रेस ने प्रियंका गांधी को उनके चुनावी पदारपन पर वाइनाड से मैदान में उतारने का फैसला किया था। ये फैसला गांधी परिवार द्वारा इस निर्वाचन शित्र को दिये जाने वाले रणनीतिक महत को दर्शाता है अब बीजेपी ने भी एक महिला उमीदवार को प्रेंका के खिलाफ खड़ा करके इस चुनावी जंग को और दिल्चस्प बना दिया है नाब्या हरिदास के बारे में अगर बात करें तो वो 49 साल की हैं उनके पती का नाम शोभिन श्याम है वो एक मेकनिकल इंजिनियर है नाब्या हरिदास भी ग्रेजुएट हैं उन्होंने के एम सीटी इंजिनिरिंग कॉलेज काली कट विश्वध्यालय से 2007 में बीटेक किया है वो कोजी कोट सहकारिता से पार्षत भी रह चुकी हैं 2021 में हुए विधान चुनाव में भी बीजेपी ने नाब्या को मैदान में उतारा था लेकिन इस चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था वो कोजी कोट दक्षिन केरल निर्वाचन शेत्र से चुनाव लड़ी थी 2021 में कोजी कोट दक्षिन विधान सभा सीट से चुनाव लड़ने वाली नाब्या तीसरे स्थान पर रही थी इंडियन नैशनल लीग से अहमद देवर कोविल ने इंडियन यूनियन मुसलिम लीग के नूर बीना राशित को 12,469 वोटों के मार्जन से हराया था तीसरे नंबर पर रही नाब्या को 24,873 वोट हासिल हुए थे वहीं पहले स्थान पर रहे एहमद दवर कोविल को 52,557 वोट मिले थे आप देखना ये होगा कि बीजेपी के परत्याशी नाब्या हरिदास प्रेंका गांधी के सामने कितनी बड़ी चुनावती पेश करती है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रही हैं तो हमारे पेज को लाइक करें 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद